नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने channel Study Vines official पर। तो आज के इस video में हम Physics का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट topic Temperature यानी कि तापमान के बारे में पढ़ेंगे। तो इससे पहले हम Physics के ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स cover कर चुके हैं। ये सारे वीडियोस आपको Physics के playlist में मिल जाएंगी। सारे वीडियोस फाउंडेशन है, मतलब बेसिक से मैंने समझाया हुआ है। तो इससे पिछली video में हमने हीट के बारे में समझा था। आज के इस video में हम Temperature यानी तापमान के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम देखेंगे कि तापमान होता क्या है, Temperature कहते किसे हैं, और Temperature को मापने वाले जो थर्मोमीटर होते हैं उनके जो अलग अलग टाइप्स हैं, आजकल एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनते हैं, ये भी हम सारे देखेंगे। और सारा एग्जाम ओरिएंटेड डाटा है, यानी कि जो एग्जाम में आजकल प्रश्न पूछे जाते हैं सिर्फ वही मैंने cover किए हैं। उसके बाद हम ताप के पैमाने यानी कि जो Temperature के स्केल होते हैं, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन, Reaumur, इसके बारे में पढ़ेंगे और इससे रिलेटेड जो एग्जाम में पूछा जाता है वो देखेंगे। उसके बाद हम जो इससे न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनते हैं वो भी देखेंगे। और लास्ट में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं, यहाँ से पूछे गए हैं, वो देखेंगे। ये पूरा topic मैंने डिटेल वाइज cover कर दिया। एक एक करके स्टेप हम आगे बढ़ेंगे और लास्ट में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाएंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए video को शुरू करते हैं। तो चलिए video की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि तापमान किसे कहा जाता है, Temperature किसे कहा जाता है। तो ताप वह भौतिक राशि है जो किसी पदार्थ अथवा वस्तु, चाहे वो सजीव हो या निर्जीव हो, उसमें जो ऊष्मा की मात्रा होती है, अमाउंट होता है ऊष्मा का, उसकी जो डिग्री होती है और जो उसकी इंटेंसिटी होती है उसको व्यक्त करती है। सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाऊं तो जो Temperature होता है, तापमान होता है, ये क्या बताता है? तो कोई भी जो ऊष्मा होती है, पिछली video मैंने आपको समझाया था, जैसे पानी को गर्म किया गया तो पानी गर्म कैसे होगा? क्योंकि इसमें हीट दी गई, ऊष्मा दी गई, ये पानी गर्म हुआ। तो पानी गर्म होने के बाद उबलने लगा, तो कितने डिग्री पर ये उबलने लगा, तो ये हमें पता कैसे चला? तो थर्मोमीटर जो इसके Temperature को मापता है उससे हमें पता चला कि पानी दो डिग्री सेल्सियस पर उबलता है, बॉयल होता है। तो जो थर्मोमीटर है ये क्या माप रहा है? Temperature को माप रहा है। और Temperature क्या बता रहा है? उसमें जो पानी है उसमें निहित जो ऊष्मा की मात्रा है, जो नीचे से उसे ऊष्मा दी जा रही है, ऊष्मा की मात्रा को बता रहा है। तो इससे हमें पता चलेगा तापमान के बारे में। तो तापमान कोई वस्तु कितनी गर्म या कितनी ठंडी है उसकी माप की, उस वस्तु की ताप कहलाती है। तो कोई वस्तु कितनी गर्म या ठंडी है उसके माप को ही उसका ताप कहा जाता है। तो सबसे ईजी है कि कोई वस्तु कितनी गर्म है या ठंडी है, उसका जो माप है उसी को क्या कहा जाता है? उस वस्तु का Temperature कहा जाता है। और ताप के माप के विभिन्न प्रकार के तुलनात्मक पैमानों अथवा थर्मोमीटर यंत्रों के द्वारा इसे प्रदर्शित किया जाता है। और जो ताप का मात्रक होता है ना, वो केल्विन है। तो ताप का जो एसआई मात्रक आपसे पूछा जाता है तो वो कौन सा है? केल्विन। कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो आगे हम देखते हैं, Temperature हमने समझ लिया, अब हम थर्मोमीटर यानी कि तापमापी को समझते हैं, जो कि Temperature को माप को हमें बताता है। तो तापमापी एक उपकरण है, एक यंत्र है, जिसके उपयोग से तापमान या ताप का जो ग्रेडियंट है उसके मापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। और ताप प्रवणता यह दिखाती है कि किसी जगह के आसपास के ताप में कितना और किस दिशा में बदलाव हो रहा है। तो आजकल विभिन्न प्रकार के थर्मोमीटर का उपयोग लाए जाते हैं और उनका जो विवरण है ये निम्नलिखित है। तो नीचे हम देखते हैं कि आजकल जो एग्जाम में पूछे भी जाते हैं और आजकल जो थर्मोमीटर के टाइप्स हैं ना, कितने प्रकार के हैं। तो देखिए मुख्य रूप से देखा जाए तो छः प्रकार के थर्मोमीटर हैं। एक है द्रव तापमापी जिसे लिक्विड थर्मोमीटर कहते हैं। दूसरा है डॉक्टर तापमापी, क्लिनिकल थर्मोमीटर कहा जाता है इसे। तीसरा है गैस तापमापी, गैस थर्मोमीटर कहते हैं। चौथा है प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी, प्लेटिनम रेजिस्टेंस थर्मोमीटर कहते हैं इसे। उसके बाद है ताप युग्म तापमापी, थर्मोकपल थर्मोमीटर। उसके बाद है पूर्ण विकिरण उच्च तापमापी जिसे पायरोमीटर भी कहा जाता है। तो इस प्रकार जो तापमापी हैं, थर्मोमीटर हैं, छह प्रकार के हमने देख लिए। अब एक एक करके इन्हें हम डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले है द्रव तापमापी, नाम से क्लियर है, इसमें नाम में क्या है, द्रव, द्रव यानी लिक्विड। तो जाहिर सी बात है इस थर्मोमीटर में लिक्विड भरा होगा। तो इस प्रकार के जो तापमापी होते हैं इनमें अधिकांश तौर पर पारा यानी मरकरी और अल्कोहल का उपयोग किया जाता है। तो जो ये थर्मोमीटर होता है ना, मुख्य रूप से इसमें या तो पारे का या तो अल्कोहल का उपयोग किया जाता है। तो पारे का कब किया जाता है और अल्कोहल का कब किया जाता है यह भी हम देखते हैं। तो लिक्विड थर्मोमीटर क्लियर हो गया ना, किसका उपयोग करते हैं, उसमें या तो पारे का या अल्कोहल का उपयोग करते हैं। और इन दोनों पदार्थों में मुख्य अंतर क्या होता है, तो इनका जो तापमान यानी कि इनके जो Temperature के मापने की जो रेंज होती है ना, वो अलग-अलग होती है। तो इनकी रेंज के कारण जो Temperature को मेज़र करने की रेंज होती है, रेंज के कारण इन्हें अलग-अलग रखा जाता है। तो पहले है पारा तापमापी यानी कि मरकरी थर्मोमीटर। तो जो हम बुखार मापने के लिए भी करते हैं उसमें भी पारा ही भरा होता है। तो पारे की रेंज कितनी होती है, तो माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस से लेकर तीन सौ सत्तावन डिग्री सेल्सियस तक ये Temperature माप सकता है। क्योंकि माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस पर क्या हो जाता है, जो पारा होता है ये जम जाता है, और तीन सौ सत्तावन डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है, पारा उबलने लगता है। तो इसका फ्रीजिंग पॉइंट है और ये बॉइलिंग पॉइंट है। ये भी पूछा जाता है कि पारे का फ्रीजिंग पॉइंट कितना है, तो माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस, और इसका बॉइलिंग पॉइंट कितना है, तीन सौ सत्तावन डिग्री सेल्सियस। अगर कोई भी जो लिक्विड है अगर वो जम ही जाएगा तो बताएगा कैसे कि हाँ कितना मतलब Temperature है। तो इसीलिए अगर उनतालीस डिग्री सेल्सियस माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस से ऊपर और तीन सौ सत्तावन डिग्री सेल्सियस से नीचे मापना है तो ये जो रेंज है तो हम मरकरी थर्मोमीटर का उपयोग कर सकते हैं। लेकिन कई ऐसे ठंडे प्रदेश हैं जहाँ जो Temperature है वो माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस से भी नीचे चला जाता है। कई आपने देखे होंगे रशिया में भी और यूरोप में कई ऐसे इलाके हैं जहाँ का जो Temperature है ना वो माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस से भी नीचे चला जाता है। तो जब Temperature माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाएगा तो पारा थर्मोमीटर तो काम में ही नहीं आएगा। तब कौन सा टेम थर्मोमीटर काम में आएगा? तब अल्कोहल तापमापी काम में आएगा। क्यों? क्योंकि जो इसकी नीचे की रेंज है वो माइनस एक सौ चौदह डिग्री सेल्सियस तक है। आप देख रहे हैं ना, कहीं कहीं पर आप देखेंगे तो माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस भी लिखा होता है, क्योंकि आप देखेंगे माइनस एक सौ चौदह दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस है। तो चाहे माइनस एक सौ चौदह लिख दिया हो कहीं पर या कहीं पर माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस लिख दिया हो। तो आप देख रहे हैं कि ये फ्रीजिंग पॉइंट कितना नीचे है, इसका जो पारा है उसका माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस है, लेकिन अल्कोहल माइनस एक सौ चौदह डिग्री सेल्सियस तक नीचे जा सकता है। इसीलिए जो ठंडे प्रदेश हैं वहाँ पर अल्कोहल थर्मोमीटर का उपयोग किया जाता है, अगर उसका जो Temperature है वो माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाए तो। पर इसका जो ऊपर का पॉइंट है यानी कि बॉइलिंग पॉइंट है वो कम है, वो अठहत्तर डिग्री सेल्सियस तक ही है, क्योंकि ठंडे प्रदेश हैं यहाँ पर इतना ज़्यादा गर्म तो होगा नहीं, अठहत्तर डिग्री सेल्सियस भी बहुत होता है। पर इसका जो नीचे का मतलब कि फ्रीजिंग पॉइंट है वो माइनस एक सौ चौदह दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस है। तो द्रव तापमापी के बाद आगे हम चलते हैं डॉक्टरी तापमापी पर, जिसे क्लिनिकल थर्मोमीटर कहा जाता है। क्लिनिकल थर्मोमीटर यानी कि जो आमतौर पर आप देखते हैं कि डॉक्टर के जो क्लिनिक पर थर्मोमीटर होता है जिससे हमारा बुखार मापा जाता है, वो डॉक्टर तापमापी यानी कि क्लिनिकल थर्मोमीटर है। तो इसका निर्माण फ़ारेनहाइट नामक वैज्ञानिक ने किया था। इसका ताप की जो रेंज है वो काफ़ी कम रखी गई है, क्योंकि जो आदमी को बुखार होता है उसकी रेंज ज़्यादा नहीं होती है, इसलिए इसकी जो रेंज है काफ़ी कम होती है, जो कि 35 डिग्री सेल्सियस से लेकर 43 डिग्री सेल्सियस तक होती है। और बात करें फ़ारेनहाइट में तो पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट से लेकर 110 डिग्री फ़ारेनहाइट तक इसकी रेंज होती है। और इसमें बुखार को मापते हैं, इसीलिए इसे ज्वरमापी या डॉक्टरी तापमापी कहा जाता है। तो इसमें सैंतीस डिग्री सेल्सियस या अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट पर लाल निशान बना होता है, लाल निशान बना होता है जो कि मानव का सामान्य तापक्रम व्यक्त करता है। यानी कि जो मानव का नॉर्मल Temperature होता है वो सैंतीस डिग्री सेल्सियस में, अगर बात की जाए फ़ारेनहाइट में तो अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। अगर इस लाल निशान से ऊपर Temperature जाता है, पारा जाता है, तो इसका मतलब क्या है कि आदमी को बुखार है। तो उसका जो सामान्य ताप कितना है, सैंतीस डिग्री सेल्सियस या अट्ठानवे डिग्री छः फ़ारेनहाइट। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, कंफ्यूज मत होइएगा। सेल्सियस में कम है सैंतीस डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट। बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है।
तो डॉक्टर तापमापी के बाद देखते हैं गैस तापमापी। तीसरा प्रकार है गैस थर्मोमीटर। तो नाम से ही क्लियर है कि इसमें क्या होगी, इस थर्मोमीटर में क्या होगी, गैस होगी। तो गैस तापमापी में प्रायः हाइड्रोजन और नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है। जैसे हमने देखा था कि जो लिक्विड थर्मोमीटर है उसमें पारा और अल्कोहल का उपयोग किया जाता है। इसी प्रकार गैस थर्मोमीटर में हाइड्रोजन और नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है। तो इनका उपयोग कब कब होता है, तो देखिए जो हाइड्रोजन और नाइट्रोजन गैस है, इन दोनों गैसों का जो फ्रीजिंग पॉइंट है, फ्रीजिंग पॉइंट आप समझ रहे हैं ना कि जिसमें कोई भी गैस जम जाएगी, फ्रीजिंग पॉइंट मतलब कोई भी चीज़ का जम जाना। तो इन दोनों का फ्रीजिंग पॉइंट आप देख रहे हैं कि माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस है, लेकिन इन दोनों का बॉइलिंग पॉइंट हाइड्रोजन गैस का है 500 डिग्री सेल्सियस और नाइट्रोजन गैस का है 1500 डिग्री सेल्सियस। तो जब दो माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से लेकर 500 डिग्री सेल्सियस तक मापना होता है तब हाइड्रोजन थर्मोमीटर का उपयोग किया जाता है। लेकिन अगर रेंज 500 डिग्री सेल्सियस से ऊपर चला जाए, Temperature जो है वो 500 डिग्री सेल्सियस से ऊपर चला जाए, तो हाइड्रोजन थर्मोमीटर तो उसे माप ही नहीं पाएगा। तब कौन से थर्मोमीटर का उपयोग किया जाएगा? तब नाइट्रोजन थर्मोमीटर का उपयोग किया जाएगा, क्योंकि इसके ऊपर की रेंज कितनी है, 1500 डिग्री सेल्सियस तक है। तो हाइड्रोजन की रेंज कितनी है, माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से पाँच सौ डिग्री सेल्सियस, और नाइट्रोजन की रेंज कितनी है, माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से 1500 डिग्री सेल्सियस तक। तो गैस तापमापी के बाद आगे देखते हैं प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी, प्लेटिनम रेजिस्टेंस थर्मोमीटर। तो प्लेटिनम के तार का वैद्युत प्रतिरोध ताप के बढ़ने के साथ साथ दर से बढ़ता रहता है और यह प्रतिरोध ताप गुणांक पर कार्य करता है। जो इसकी रेंज होती है, यहाँ से ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछे जाते, बस इसकी रेंज याद रख लेना। इसकी जो रेंज होती है ना वो माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से बारह सौ डिग्री सेल्सियस होती है, यहाँ से ज़्यादा प्रश्न नहीं बनते। इसके बाद है ताप युग्म तापमापी, थर्मोकपल थर्मोमीटर, ये भी एक प्रकार है। इसकी रेंज कितनी है, तो इसकी रेंज भी याद रख लीजिए आप, और साथ में ये भी याद करना ये सीबेक प्रभाव पर आधारित है। तो सीबेक प्रभाव क्या होता है, तो जब Temperature में अंतर के कारण चालक में विद्युत धारा का जो प्रवाह होता है उसी को सीबेक प्रवाह कहा जाता है, Temperature में अंतर के कारण। तो इसी पर यह आधारित है और इसमें जो इसकी रेंज है वो माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से सोलह सौ डिग्री सेल्सियस है। इसके बाद है पूर्ण विकिरण उत्तमाप उत्तापमापी, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। इसे नॉर्मली पायरोमीटर कहा जाता है, पायरोमीटर याद रखिएगा। तो पायरोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो जब इसके नाम में क्या है उत्तापमापी, जहाँ पर Temperature बहुत ज़्यादा हो, जब Temperature बहुत ज़्यादा हो ना तब पायरोमीटर का उपयोग किया जाता है, यानी कि उच्च तापों के माप के लिए पायरोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो यह तापमापी स्टीफन के नियम पर आधारित है और इसे सूर्य का तापमान मापा जाता है। तो जो सन है कितना ज़्यादा Temperature है उसका, लेकिन उसका Temperature भी पायरोमीटर से मापा जाता है। तो आप देख रहे हैं ना कि कितना हाई Temperature ये मापता है। और इसकी जो शुरुआत होती है ना, शुरुआत ही 800 डिग्री सेल्सियस से होती है, यानी कि 800 डिग्री सेल्सियस से नीचे तो ये मापेगा ही नहीं। इसकी जो शुरुआत हो रही है वही 800 डिग्री सेल्सियस से हो रही है। तो 800 डिग्री सेल्सियस से लेकर अनंत तक, यानी कि ऊपर की कोई सीमा नहीं है, नीचे की सीमा है 800 डिग्री सेल्सियस। तो 800 डिग्री सेल्सियस से लेकर ऊपर का ये ताप मापता है पायरोमीटर। तो आपसे पूछा जाता है कि सूर्य का तापमान किससे मापा जाता है? तो सूर्य का तापमान पायरोमीटर से मापा जाता है। तो यहाँ पर हमने जितने भी थर्मोमीटर के टाइप्स हैं, जो भी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, वो देख लिए। अब इसके बाद हम ताप के पैमाने देखते हैं, Temperature के स्केल देखते हैं। तो Temperature के स्केल आपको पता है सेल्सियस होता है, फ़ारेनहाइट होता है, केल्विन होता है और एक होता है Reaumur. ज़्यादातर उपयोग में ये तीनों लिए जाते हैं, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन। लेकिन आपको मैं साथ में ये भी बता देता हूँ कि Reaumur भी होता है। तो एक एक करके हम इनके बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले देखते हैं सेल्सियस, या जिसे सेंटीग्रेड भी कह देते हैं, तो सेल्सियस कहिए या सेंटीग्रेड कहिए। तो सेल्सियस, तो इसे स्वीडन के वैज्ञानिक एंडर्स सेल्सियस ने 1742 ईस्वी में विकसित किया था। तो उन्हीं के नाम से जो भी वैज्ञानिक कोई चीज़ डिस्कवर करता है, ज़्यादातर उसी के नाम से वो चीज़ रख दी जाती है। तो जैसे इसे किसने विकसित किया? तो सेल्सियस ने, तो उन्हीं के नाम से इसका नाम सेल्सियस रख दिया गया। तो जो सेल्सियस होता है ना, आपको याद क्या रखना है, जैसे जो पानी होता है, पानी का एक बॉइलिंग पॉइंट होता है और एक फ्रीजिंग पॉइंट होता है। फ्रीजिंग पॉइंट यानी कि पानी जब बर्फ़ बन जाए, और बॉइलिंग पॉइंट की जब पानी उबलने लगे, भाप बनने लगे। तो देखिए हिमांक, फ्रीजिंग पॉइंट, तो सेल्सियस का फ्रीजिंग पॉइंट कितना है? जीरो डिग्री सेल्सियस पर। तो जीरो डिग्री सेल्सियस पर क्या होगा? पानी जम जाएगा, फ्रीज हो जाएगा। उसके बाद है क्वथनांक, हिंदी में भी याद रख लेना क्योंकि अगर आप हिंदी मीडियम है, और इंग्लिश में भी याद रख लेना। हिमांक, हिमांक में हिम है ना, हिम मतलब होता है बर्फ़, कोई चीज़ जम जाए। तो हिमांक अगर क्वथनांक होगा तो उसका उल्टा ही होगा। क्वथनांक यानी कोई चीज़ उबलने लगे, बॉयल होने लगे। तो बॉयल होने का पॉइंट कितना है? तो 100 डिग्री सेल्सियस है। पानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर जम जाता है और 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलने लगता है। और इसके प्रत्येक भाग को एक डिग्री सेल्सियस से दर्शाया जाता है, एक डिग्री सेल्सियस कहा जाता है। जैसे आप देख रहे हैं ये इस प्रकार का होता है जो स्केल है। तो जीरो डिग्री पर आप देखेंगे कि फ्रीज हो जाता है, उसके बाद दो डिग्री सेल्सियस पर पानी उबलने लगता है। और हर एक आगे आगे जीरो के बाद एक आएगा, फिर दो आएगा, एक एक डिग्री सेल्सियस पर का जो प्रत्येक भाग को डिवाइड किया गया। ये सेल्सियस, सेल्सियस के बाद है फ़ारेनहाइट। तो इसे जर्मनी के वैज्ञानिक डैनियल गैब्रियल फ़ारेनहाइट ने 1710 में विकसित किया था। और इसका जो फ्रीजिंग पॉइंट है ना, हिमांक पॉइंट है, वो बत्तीस डिग्री है। याद रखिएगा, इसका बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट है फ्रीजिंग पॉइंट। और बॉइलिंग पॉइंट कितना होगा? तो 212 डिग्री। तो 212 डिग्री इसका बॉइलिंग पॉइंट है और इसका फ्रीजिंग पॉइंट बत्तीस डिग्री है। ये याद रखना, एग्जाम में पूछा गया है। इनके मध्य की दूरी को 180 बराबर भागों में बांटा गया है और प्रत्येक भाग को एक डिग्री फ़ारेनहाइट कहते हैं। जैसे हमने उसमें पढ़ा था सेल्सियस वाले में जीरो डिग्री से सौ डिग्री, तो प्रत्येक इसमें मतलब सौ का अंतर है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो बत्तीस डिग्री से लेकर एक सौ बारह डिग्री।
दो सौ बारह डिग्री, सॉरी दो सौ बारह डिग्री। तो कितने का अंतर हो गया? एक सौ अस्सी का अंतर हो गया। और प्रत्येक भाग को एक डिग्री फ़ारेनहाइट कहा जाता है। यहाँ पर थोड़ा कंपैरिजन देख लीजिए, तो आप देखेंगे कि पानी दोनों में बॉयल कितने पर होता है। तो जो सेल्सियस वाला है सौ डिग्री सेल्सियस पर होगा, लेकिन फ़ारेनहाइट में दो सौ बारह डिग्री फ़ारेनहाइट पर होगा, याद रखिएगा। और वाटर फ्रीज कितने पे होता है? तो जीरो डिग्री सेल्सियस, और फ़ारेनहाइट में बात की जाए तो बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट पे जो वाटर है ये अपना फ्रीज हो जाता है, ये याद रखिएगा। तो आगे चलते हैं, तो इसके बाद देखते हैं केल्विन। तो इस पैमाने को केल्विन ने अठारह सौ बावन में विकसित किया था और इसका फ्रीजिंग पॉइंट कितना है? तो दो सौ तिहत्तर केल्विन इसका फ्रीजिंग पॉइंट है और बॉइलिंग पॉइंट कितना है? तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन इसका बॉइलिंग पॉइंट है। तो इन दोनों मध्यों के, इन दोनों बिंदुओं के मध्य की जो दूरी है वो सौ बराबर भागों में विभाजित किया गया है और प्रत्येक भाग को एक केल्विन कहा जाता है। तो दो सौ तिहत्तर केल्विन से इसकी शुरुआत हो रही है और कहाँ तक जा रहा है? तीन सौ तिहत्तर केल्विन तक। शुरुआत नहीं हो रही है, मतलब ज़्यादातर जहाँ पर पानी फ्रीज करता है ना उसे हम एक बेस मान के चलते हैं। इसे नीचे भी जा सकता है माइनस में, लेकिन बेस हम जीरो डिग्री सेल्सियस को मान के चलते हैं। तो उसके कंपैरिजन में दो सौ तिहत्तर केल्विन से शुरुआत हो रही है और तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन में क्या हो रहा है? तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर पानी बॉयल हो रहा है। तो हिमांक पॉइंट कितना है? दो सौ तिहत्तर केल्विन और क्वथनांक पॉइंट कितना है? तीन सौ तिहत्तर केल्विन, याद रखिएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं जीरो केल्विन को एब्सोल्यूट जीरो कहा जाता है, ये आगे भी मैं आपको बताऊंगा। तो जो परम शून्य ताप होता है ना, इससे नीचे Temperature नहीं जा सकता, उसे एब्सोल्यूट जीरो कहते हैं। तो जीरो केल्विन को ही एब्सोल्यूट जीरो कहा जाता है, परम शून्य ताप कहा जाता है और इसीलिए इस पैमाने को परम ताप पैमाना भी कहा जाता है। और दो सौ तिहत्तर केल्विन पर क्या होता है? वाटर फ्रीज होता है और तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर क्या होता है? वाटर बॉयल होता है। तो केल्विन का पैमाना हमने देख लिया। तो एक बार तीनों का कंपैरिजन भी देख लेते हैं। तो मैंने आपको बताया ना कि परम शून्य ताप जिसे एब्सोल्यूट जीरो Temperature कहा जाता है, किसी वस्तु का किसी वस्तु का न्यूनतम संपूर्ण ताप ही परम शून्य ताप कहा जाता है। अगर बात की जाए सेल्सियस में तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस के बराबर होता है और केल्विन इसे जीरो केल्विन में व्यक्त करते हैं। जैसे आप देखेंगे तीनों का कंपैरिजन देखिए, जो जीरो केल्विन है इसी को क्या कहा जाता है? एब्सोल्यूट जीरो कहा जाता है। अगर सेल्सियस में बात की जाए तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस ये हो जाएगा, याद रखिएगा। और फ़ारेनहाइट में नहीं पूछा जाता, आप ज़्यादातर सेल्सियस ही याद रखिएगा क्योंकि ज़्यादातर सेल्सियस में ही पूछा जाता है। तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस को क्या कहा जाता है? एब्सोल्यूट जीरो Temperature कहा जाता है। और केल्विन में तो आसान है, जीरो केल्विन को ही एब्सोल्यूट जीरो कहा जाता है। तो जीरो केल्विन से ऊपर बढ़ेंगे दो सौ तिहत्तर केल्विन पे क्या होगा? वाटर फ्रीज होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस होता है और बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट, इन तीनों पर क्या होता है? वाटर फ्रीज होता है। उसके बाद इसमें सौ का अंतर है, इसमें भी सौ का अंतर है, लेकिन फ़ारेनहाइट में एक सौ अस्सी का अंतर है। तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन में वाटर क्या होता है? उबलने लगता है, बॉयल होता है।
दो डिग्री सेल्सियस पर वाटर बॉयल होता है, लेकिन 212 डिग्री फ़ारेनहाइट पर वाटर बॉयल होता है। ये तीनों आपको मैंने कंपैरिजन भी बता दिए। इसके बाद एक पैमाना बचा कौन सा? Reaumur पैमाना। तो इसको वैज्ञानिक डी Reaumur ने 1730 ईस्वी में विकसित किया था और इसमें जो हिमांक पॉइंट होता है वो जीरो डिग्री आर होता है और क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट होता है वो 80 डिग्री आर होता है। नॉर्मली आपने देखा कि सेल्सियस और केल्विन सौ भागों में विभाजित किया गया था, फ़ारेनहाइट को 180, लेकिन इसमें खाली 80 बराबर भागों में से बांटा गया है। इन दोनों बिंदुओं के मध्य की दूरी 80 बराबर भागों में बांटी गई है। तो आगे देखते हैं। तो अगर आपको हमारे हिस्ट्री की ई बुक बाय करनी है ना, तो आप हमारी वेबसाइट से बाय कर सकते हैं, Study Vines official dot com. ये ई बुक है, कंप्लीट नोट्स आपको चार्ट और डायग्राम में मिल जाएंगे। अगर आपको इन तीनों का कंपाइलेशन लेना है तो एक ही ई बुक है जिसे मैंने साढ़े छः सौ से ज़्यादा पेज के नोट्स हैं, पूरी ancient history, medieval history, modern history, chart map और diagram, previous year question, exam oriented notes पूरा आपको हमारी वेबसाइट से मिल जाएगा। इसमें पूरा इतिहास बताया गया है, यहाँ से बाहर प्रश्न बन ही नहीं सकता। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो आगे हम देखते हैं, तो हमने जो पैमाने पढ़ लिए उसके बाद इन तीनों पैमानों में, चारों पैमानों में संबंध क्या है और उनके जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनते हैं वो हम देखते हैं कैसे बनेंगे। तो पहले आपको पता होना चाहिए कि माइनस चालीस डिग्री पर क्या होता है कि सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने पर ताप का मान एक समान हो जाता है। याद रखिएगा कि माइनस चालीस डिग्री पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट दोनों का जो Temperature है वो एक समान हो जाता है। भी पूछा गया है इसलिए मैंने बता दिया। तो देखिए चारों थर्मामीटर हमने यहाँ ले लिए, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन और Reaumur. इसका जो सेल्सियस का मिनिमम पॉइंट है वो जीरो, मिनिमम यानी कि जहाँ पर पानी फ्रीज हो जाता है वो मिनिमम पॉइंट समझ लीजिए, और जहाँ पर पानी बॉयल हो जाए वो मैक्सिमम पॉइंट समझ लीजिए। तो मिनिमम सेल्सियस का कितना हो गया जीरो और इसका मैक्सिमम हो गया सौ, उसके नीचे तो माइनस हो जाता है। फ़ारेनहाइट का बत्तीस है मिनिमम और मैक्सिमम दो सौ बारह, केल्विन का दो सौ तिहत्तर मिनिमम और मैक्सिमम दो सौ तीन सौ तिहत्तर, Reaumur का जीरो है और मैक्सिमम अस्सी है। तो इससे क्या होता है, इससे एक फॉर्मूला बनता है। फॉर्मूले का जो कंक्लूजन होगा ये होगा कि अगर आपसे, जैसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि किस प्रकार के प्रश्न आते हैं तब ये सोल्व होता है, फॉर्मूला लगता है। जैसे आपसे पूछ लिया जाए कि 50 डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदलो कि 50 डिग्री सेल्सियस फ़ारेनहाइट में कितना होगा, या पूछ लिया जाए कि 50 डिग्री फ़ारेनहाइट सेल्सियस में कितना होगा, मतलब कि चारों में से कुछ भी सेल्सियस का फ़ारेनहाइट में पूछ लिया जाए, फ़ारेनहाइट का केल्विन में या केल्विन का फ़ारेनहाइट में, कुछ भी पूछ लिया जाए तो ये फॉर्मूला अगर आप पुट कर देंगे ना, पूरा फॉर्मूला नहीं पुट करना, मैं आपको बताता हूँ कि इसे पुट कैसे करना है। और पहले थोड़ा बेस मैंने आपको समझा दिया ना कि ये कहाँ पर काम आएगा, आपको पता भी तो होना चाहिए ना कि ये अस्त्र कहाँ पर काम आएगा, तभी आप चलाएंगे। देखिए ये अस्त्र काम आएगा, जैसे अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पाँच डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदलें तो केवल सेल्सियस और फ़ारेनहाइट इतना ही लेना है फॉर्मूला, मतलब कि C upon five equal to F minus thirty two upon nine, बस इतना ही लिखना है। पाँच डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदलना है तो जहाँ पर सेल्सियस है वहाँ पर पाँच लिख दो, बस इसको सोल्व कर लो, अब ये आपका फ़ारेनहाइट में आ जाएगा। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पाँच डिग्री फ़ारेनहाइट को केल्विन में बदलो तो फ़ारेनहाइट और केल्विन ये रहा, बस इतना फॉर्मूला लेना है, बाकी नहीं लेना।
एफ माइनस बत्तीस upon nine equal to K minus दो सौ तिहत्तर अपॉन फाइव। इससे आप सोल्व कर लेंगे, जो भी वैल्यू दी है पुट कर देंगे तो फ़ारेनहाइट केल्विन में निकल आएगा। इसी प्रकार ये चार चीज़ें दी हैं, चार में से दो चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, मतलब कि एक दिया होगा और दूसरा पूछा जाएगा। तो जो भी दिया होगा और पूछा जाएगा फॉर्मूले में बस वही पुट करना है। बस ये बाकी फॉर्मूला मैंने पूरा लिख दिया है क्योंकि ये सब एक समान है, ये जो वैल्यू है ना सब एक बराबर है, तो आप कुछ भी पुट करेंगे तो आंसर आ जाएगा। लेकिन ये फॉर्मूला बना कैसे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको तो ऐसे ये फॉर्मूला याद रखना है, लेकिन अगर आपको फॉर्मूला याद ना रहे तो उसको बना कैसे उससे रिलेट करके याद कर लेंगे तो याद हो जाएगा। कैसे? तो फॉर्मूला बना है मापक minus minimum upon maximum minus minimum. ये क्या हुआ? मापक मतलब कि मापक यंत्र है कौन सा, जैसे पहले सेल्सियस, सेल्सियस मापक हो गया, तो इस मापक का मिनिमम क्या है, तो सेल्सियस का मिनिमम है जीरो डिग्री, तो माइनस जीरो हो जाएगा। आप डिवाइड कर दीजिए। अब उसका मैक्सिमम और मिनिमम, तो इसी का, इसी थर्मामीटर का मैक्सिमम और मिनिमम कितना है, तो सेल्सियस का मैक्सिमम है हंड्रेड और मिनिमम है जीरो, तो हंड्रेड माइनस जीरो ये सेल्सियस का हो गया। अब आगे बढ़िए, फ़ारेनहाइट का देखिए, तो पहले मापक, मापक कौन सा है, फ़ारेनहाइट, इसका मिनिमम कितना है, तो इसका मिनिमम है बत्तीस, थर्टी टू। अब इसका मैक्सिमम और मिनिमम का अंतर क्या है, मैक्सिमम है बत्तीस, और सॉरी मैक्सिमम है दो सौ बारह और मिनिमम है बत्तीस, तो दो सौ बारह माइनस बत्तीस। इसी प्रकार ये चारों आप जो देख रहे हैं इसी प्रकार इस फॉर्मूले से निकले हैं। तो जब इसको आप सोल्व कर देंगे तो सी माइनस जीरो कितना होगा, कोई भी चीज़ को जीरो से घटा दो तो जीरो की तो कोई वैल्यू ही नहीं है, तो सी हो गया। हंड्रेड माइनस जीरो हंड्रेड ही आ गया। उसके बाद एफ माइनस बत्तीस, तो एफ माइनस बत्तीस होगा, दो सौ बारह में से बत्तीस गए तो एक सौ अस्सी आएगा। इसी प्रकार ये चारों को सोल्व कर लिया गया। यहाँ तक आ गई बात। अब आप देखेंगे कि जो सबके डिनोमिनेटर हैं, हर हैं, इनको आप अगर इक्वल टू हैं सब तो आप इसको काट सकते हैं। तो सब आप देखेंगे कि किस पहाड़ी पर ये सब कट जाएंगे, ये कट जाएंगे, बताइए किस पहाड़ पे। सबसे पहले तो सबके पीछे जीरो है, जीरो को हटा दो, ये भी जीरो हट गई, ये भी जीरो हट गई, ये जीरो भी कैंसिल हो गई और ये जीरो भी कैंसिल, चारों की जीरो कैंसिल हो गई। अब यहाँ है दस, यहाँ है अट्ठारह, यहाँ है दस और यहाँ बचा आठ, तो दो के पहाड़े से चला जाएगा, दो पचे दस, दो नौ अठारह, दो पचे दस और दो चौके आठ। वही आप यहाँ नीचे देख रहे हैं, दो पचे दस, दो नौ अठारह, दो पचे दस, दो चौके आठ, मतलब कि इस फॉर्मूले को एकदम शॉर्ट रूप में यहाँ पर लिखा गया है, समझ रहे हैं, मतलब इसको सोल्व करके ही पूरा शॉर्ट रूप यहाँ दिया है। तो अगर आपको एग्जैक्टली ये याद रहेगा तो ज़्यादा अच्छा है, वैल्यू पुट करेंगे आसानी से निकल आएगा। अगर ये याद नहीं है तो यहाँ पर आइए, फिर धीरे धीरे आप स्टेप सोल्व करके यहीं पर पहुँचेंगे। तो अगर ये याद रहता है तो अच्छा है, और नहीं याद रहता, कई बार एग्जाम से वैल्यूज निकल जाती हैं, तो आपके दिमाग में बस ये याद रहे मापक माइनस मिनिमम और मैक्सिमम माइनस मिनिमम, तो आप कर लेंगे। और ऐसे ज़्यादा अच्छा क्या है कि आप ये वाला फॉर्मूला याद रखिए कि C upon five equal to F minus बत्तीस अपॉन नाइन, चार बार लिख लेंगे तो याद हो जाएगा, बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, सम सोल्व करने लगेंगे ना आप तो आसानी से याद हो जाएगा।
और एक चीज़ और है जिसे शॉर्ट ट्रिक भी हम कह देते हैं। वैसे तो अगर आप ये फॉर्मूला याद रखेंगे तो इनफ है, लेकिन एक शॉर्ट ट्रिक भी आती है ना, धीरे धीरे जब आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो शॉर्ट ट्रिक के आगे और बढ़ते हैं। तो उससे क्या है कि अगर आपको सेल्सियस को केल्विन में बदलना है, जैसे पाँच डिग्री सेल्सियस है और आपसे कह दिया जाए कि इसे केल्विन में बदलो कि केल्विन में कितना होगा, तो एक तरीका तो क्या है कि सी अपॉन फाइव और केल्विन वाला कहाँ पर है ये K minus two seventy three upon five, ये फॉर्मूला लगा के सोल्व करो। या सिंपल क्या है कि अगर आपको शॉर्ट ट्रिक पता है कि सेल्सियस में अगर दो सौ तिहत्तर डिग्री, अमूमन दो सौ तिहत्तर डिग्री ही जोड़ा जाता है, पर एग्जैक्ट क्या होता है दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह, और हम दो सौ तिहत्तर डिग्री ही मान के चलते हैं कि सेल्सियस में अगर दो सौ तिहत्तर डिग्री जोड़ दिया जाए तो केल्विन हो जाता है। सिंपल है कि सेल्सियस में अगर दो सौ तिहत्तर डिग्री जोड़ दिया जाए तो क्या हो जाएगा, वो केल्विन हो जाएगा। और उल्टा होता है कि अगर केल्विन केल्विन को सेल्सियस में बदला जाए तो माइनस कर दिया जाएगा, केल्विन में माइनस कर दिया जाएगा दो सौ तिहत्तर डिग्री, तो वो सेल्सियस में बदल जाएगा। तो अगर आपको फॉर्मूला याद रहता है तो फॉर्मूलेस कर दीजिए, लेकिन धीरे धीरे प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी तो आपको पता चलेगा कितना बड़ा फॉर्मूला क्या लगाना। अगर सेल्सियस से केल्विन में बदलना है तो दो सौ तिहत्तर डिग्री ऐड कर दो, और केल्विन को अगर सेल्सियस में बदलना है तो दो सौ तिहत्तर डिग्री माइनस कर दो। और ये कोई जादू नहीं है कि ऐसा कैसे हो गया, ये ट्रिक भी कोई ट्रिक नहीं है। वैसे देखा जाए, नॉर्मली देखा जाए तो अगर आप प्रैक्टिस करोगे ना तो आपको पता लगेगा ये कोई ट्रिक नहीं है, बस इसी फॉर्मूले को और छोटा कर दिया गया है। तो मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ कैसे और इसको छोटा कर दिया गया। सी अपॉन फाइव है ना, हम सेल्सियस और केल्विन वाली बात कर रहे हैं, सेल्सियस और के माइनस टू सेवेंटी थ्री है और अपॉन कितना है फाइव। तो नीचे आप देख रहे हैं दोनों के हर में क्या है पाँच, अगर इक्वल टू है तो हम काट सकते हैं, पाँच से पाँच कट गया तो बचा क्या, C equal to K minus दो सौ तिहत्तर, यही बचा ना, यही यही बचा ही है। तो सीधी सी बात है कि अगर केल्विन हमें चाहिए, केल्विन हमें चाहिए तो क्या होगा कि सी में ये जो माइनस है इधर आके प्लस हो जाएगा दो सौ तिहत्तर, सेल्सियस में दो सौ तिहत्तर प्लस हो जाएगा, वही मैंने यहाँ पर बता दिया कि सेल्सियस में दो सौ तिहत्तर प्लस हो जाएगा, लेकिन वही अगर सेल्सियस चाहिए तो केल्विन में दो सौ तिहत्तर माइनस हो जाएगा, वही सोल्व करके आ जाएगा। तो अगर आपको फॉर्मूला याद है तो तब भी सही है, ये थोड़ा आगे उसी को छोटा कर दिया गया है, ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। अब मैं आपको इसको समझाता हूँ, इसके थोड़े सम आपको सोल्व कराता हूँ। जैसे पहले आगे देखिए कि समय की पचास डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदलिए, तो ऐसे ही आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि पचास डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में इसका मान कितना होगा। तो सबसे पहले सेल्सियस और फ़ारेनहाइट इन दोनों को इक्वल में रखना है, तो फॉर्मूला क्या है, C upon five equal to F minus thirty two upon nine. अब दिया क्या हुआ है हमें वो देखिए, तो पचास डिग्री सेल्सियस हमें दिया हुआ है, तो जहाँ पर सेल्सियस है वहाँ पचास रख दो, नीचे आ गया पाँच, बाकी तो वही जो सेम फॉर्मूला वही लिख दिया। तो अब इसकी कटिंग कर दो, पाँच दाई कितना होता है पचास, तो आ गया दस इक्वल टू एफ माइनस बत्तीस अपॉन नौ, नौ दाई कितना होगा नब्बे, ऊपर वही रह गया एफ माइनस थर्टी टू। बस अब नब्बे में बत्तीस ऐड कर दो, क्योंकि ये माइनस क्या है इक्वल टू किधर जाएगा प्लस में हो जाएगा। तो फ़ारेनहाइट में कितने हो गया तो एक सौ बाईस।
तो जो चीज़ पचास डिग्री सेल्सियस है फ़ारेनहाइट में कितनी हो जाएगी, एक सौ बाईस डिग्री फ़ारेनहाइट। इतना आसान है अगर आपको फॉर्मूला पता है तो। तो आगे चलिए कि साठ डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बदलिए। तो यहाँ पर आप देखिए फॉर्मूला हमें पता नहीं है, हमने डिटेल में इसको किया हुआ है कि मतलब कि मापक उसका minimum point maximum minus minimum. लेकिन अगर आपको फॉर्मूला पता है, आप थोड़े होशियार हैं, तो आप बताइए इसको आप कैसे करेंगे। साठ डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बदलना है, मतलब कि हमें सेल्सियस और केल्विन इन दोनों का रिलेशन बताना है। तो सेल्सियस का क्या है, सी अपॉन फाइव होता है, ये हमें पता लग गया। अब हमें केल्विन का देखना है, तो केल्विन का क्या होता है, के माइनस दो सौ तिहत्तर डिवाइड बाई कितना होता है, डिवाइड बाई पाँच होता है। ये हो गया, ये हमने पीछे देखा ना अभी फॉर्मूला मैंने आपको बताया, ये देखिए यहाँ पर ये अपना सेल्सियस का कितना होता है, सी अपॉन फाइव, और केल्विन का के माइनस दो सौ तिहत्तर अपॉन फाइव। तो ये हम सोल्व कर रहे हैं, तो पाँच से पाँच कट गया, ये आगे की बात थी लेकिन यहीं पर हमने देख ली। तो बचा इतना ही, कितना बचा, सी इक्वल टू के माइनस दो सौ तिहत्तर, इतना ही बचा। तो साठ डिग्री सेल्सियस को हमें बदलना है, तो सेल्सियस कितना है साठ, इसको हमें केल्विन में बदलना है माइनस दो सौ तिहत्तर। तो जो माइनस में इधर आके प्लस हो जाएगा, तो साठ में दो सौ तिहत्तर प्लस हो गया, ये केल्विन आ जाएगा। तो दो सौ तिहत्तर में अगर आप साठ जोड़ेंगे तो होगा तीन सौ तैंतीस। इसका आंसर कितना हो गया, तीन सौ तैंतीस केल्विन। अब देखिए ये तो थी आम ज़िंदगी, अब मेंथोस ज़िंदगी क्या है। देखिए साठ डिग्री सेल्सियस है, इसे केल्विन में बदलना है। मैंने पहले ही आपको बताया था कि सेल्सियस को अगर केल्विन में बदलना है तो कुछ नहीं करना, दो सौ तिहत्तर इसमें ऐड कर देना है, तो ट्रिक है। तो साठ में दो सौ तिहत्तर ऐड करेंगे सीधा तीन सौ तैंतीस आ जाएगा। लेकिन ये चीज़ प्रैक्टिस के साथ बनती है, आपने ये प्रैक्टिस की धीरे धीरे, तब आपको पता चला कि अगर सेल्सियस को केल्विन में बदलना है तो साठ में दो, जो भी सेल्सियस दिया हुआ है उसमें दो सौ तिहत्तर प्लस कर देना है, सीधा ये आंसर आ जाता। अब आगे देखिए अगला सम देखते हैं कि साठ डिग्री फ़ारेनहाइट को केल्विन में बदलो, तो यहाँ पर फ़ारेनहाइट को केल्विन में बदलना है। तो पूरा डिटेल फॉर्मूला है जो मैंने आपको बताया, लेकिन हम तो शॉर्ट ट्रिक पे चलेंगे क्योंकि हमें तो फॉर्मूला आता है। तो फ़ारेनहाइट का क्या है, तो फ़ारेनहाइट का होता है एफ माइनस बत्तीस अपॉन नाइन होता है, ये फ़ारेनहाइट का है। और केल्विन का हमने देख ही लिया अभी क्या था, के माइनस दो सौ तिहत्तर और डिवाइड कितने से होता है बताइए, ये डिवाइड होता है पाँच से। तो वैल्यू पुट कीजिए, तो सबसे पहले है कि साठ है, मतलब फ़ारेनहाइट है ना, तो साठ माइनस बत्तीस होगा और ये होगा डिवाइड नौ। मैं एक एक स्टेप आपको बता रहा हूँ इसलिए लंबा हो रहा है, आप इसको मुँह जुबानी भी कुछ चीज़ें सोल्व कर सकते हैं। डिवाइड बाई पाँच, साठ में से बत्तीस गए कितना होगा, तो साठ में से बत्तीस गए अट्ठाईस आता है, ट्वेंटी एट, नीचे आएगा नौ, इधर होगा के minus two seventy three upon five. अब आप देखिए अब क्या होगा, ये कटिंग होगी नहीं, कटिंग नहीं हो सकती, तो अब इसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो अट्ठाईस पच्चीस कितना होता है, बीस पच्चीस सौ होता है और आठ पच्चीस चालीस होता है, मतलब सौ जमा चालीस एक सौ चालीस हो गया, तो चालीस ही हो गया इक्वल टू। अब नाइन को के से मल्टीप्लाई करोगे, नाइन के माइनस नाइन को टू सेवेंटी थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तब कितना आएगा, देखिए मल्टीप्लाई ऐसे कर लेते हैं, नौ तिया कितना होता है सत्ताईस, यहाँ आ गया सात, ऊपर हो गया यहाँ पर दो आ गया, जो बचा नौ सत्ते तिरसठ होता है, तिरसठ और दो पैंसठ, यहाँ आ गया पाँच, यहाँ आ गया छः, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह छः कितना होता है चौबीस, यहाँ लिख दिए चौबीस, तो चौबीस दो हज़ार चार सौ सत्तावन हो गया, दो हज़ार चार सौ सत्तावन हो गया ना। अब क्या करना है आपको, तो जो ये माइनस में इधर ले जाएंगे प्लस में हो जाएगा, तो एक सौ चालीस और चौबीस सौ सत्तावन आप जोड़ देंगे तो तकरीबन कितना आएगा दो पाँच नौ सात इक्वल टू नौ। अब तो आप डिवाइड कर दीजिए नौ केल्विन, मतलब कि दो पाँच नौ सात डिवाइड बाय नौ, इसको अगर आप डिवाइड करेंगे ये आ जाएगा दशमलव कितना दो सौ अट्ठासी दशमलव पाँच डिग्री। तो अगर आप सोल्व करेंगे इतना आ जाएगा दो सौ अट्ठासी दशमलव पाँच डिग्री। ये तो मैंने पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको समझाया है, तब ये इतना बड़ा हो गया। वैसे आपको साठ माइनस बत्तीस, तुरंत आपको ये साठ माइनस बत्तीस नहीं निकला, आपको सीधा अट्ठाईस लिखना है, क्योंकि वहाँ पर आप घटा के लिखेंगे, स्टेप मार्किंग नहीं होती वहाँ पर कि किस स्टेप आपको लिखना है, आप सीधा ही डायरेक्ट लिख देंगे अट्ठाईस। तो इस प्रकार ये सब सोल्व हो गया। कैसे, जब हमें फॉर्मूला पता था। तो यहाँ पर हमारा थ्योरी सेक्शन कंप्लीट होता है। अब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं। पहला प्रश्न है कि तापमान का एसआई मात्रक क्या है। तो Temperature का एसआई मात्रक क्या है, केल्विन। ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि अत्यधिक उच्च तापमान मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। तो जब जो तापमान होता है बहुत ज़्यादा होता है तो कौन से यंत्र का प्रयोग करते हैं, फैदोमीटर, मैनोमीटर, सेलिनोमीटर या पायरोमीटर। कौन सा सही होगा? ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। तो अगला प्रश्न है कि ठंडे देशों में पारे के स्थान पर अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता क्यों दी जाती है? यानी कि जो ठंडे प्रदेश होते हैं वहाँ पर पारे की जगह अल्कोहल को क्यों प्रेफर किया जाता है? अगला कथन क्या है कि अल्कोहल का द्रवांक निम्नतर निम्नतर होता है, यानी कि जो उसका फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो निम्नतर, निम्नतर मतलब कि कम होता है, तो सही है। क्योंकि आप देखेंगे कि जो पारा होता है वो जीरो, क्योंकि आप देखेंगे कि पारा माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस पर ही जम जाता है, लेकिन जो अल्कोहल होता है वो माइनस एक सौ चौदह दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस पर जमता है, इसीलिए अल्कोहल के जो थर्मोमीटर होता है उसको वरीयता दी जाती है। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न क्या है कि विकिरण पायरोमीटर से कितना तापक्रम नापा जाता है, यानी कि जो पायरोमीटर होता है ना इसकी रेंज पूछी गई है, तो इसकी रेंज कितनी होती है? तो आपको पता ही है कि पायरोमीटर की जो रेंज होती है वो 800 डिग्री सेल्सियस से तो शुरू होती है, तो 800 डिग्री सेल्सियस से लेकर इससे ऊपर तक ये मापता है। तो ऑप्शन डी का सही जवाब होगा। तो आगे चलते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। तो आगे है कि निम्न में से कौन सा सही है। तो यहाँ पर कुछ रिलेशन दिए हुए हैं, यानी कि फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में रिलेशन है जो आपको बताना है। तो आपको पता ही है कि फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में क्या रिलेशन है। तो एफ माइनस बत्तीस upon nine equal to C upon five, ये इन दोनों में रिलेशन है। अब आप देख लीजिए, अब आप देख लीजिए कि इसमें से कौन सा सही है। तो पहले है एफ प्लस थर्टी टू, ये तो गलत हो गया। दूसरा क्या है F minus thirty two upon nine, हाँ ये भी सही है, और सी अपॉन फाइव ये सही है। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि सेल्सियस मापक्रम पर जल के क्वथनांक तथा हिमांक होते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या ध्यान देना है, यहाँ पर एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करता है। पहले उसने पूछा है, पहले उसने क्या पूछा है, पहले उसने बॉइलिंग पॉइंट पूछा है और उसके बाद उसने फ्रीजिंग पॉइंट पूछा है। बॉइलिंग पॉइंट होता है सौ डिग्री सेल्सियस जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। नॉर्मली हमें आदत होती है कि जीरो से सौ मान के चलते हैं, क्योंकि हमें पहले पता है कि फ्रीजिंग ये बॉइलिंग, लेकिन यहाँ पर पूछा ही क्या गया है, पहले क्वथनांक पूछ लिया। क्वथनांक है सौ डिग्री सेल्सियस और हिमांक होता है जीरो डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ पर सही कौन सा होगा? तो ऑप्शन बी सही होगा। यहाँ पर ऑप्शन ए में भी दिया हुआ है कि जीरो से सौ, लेकिन ये गलत है, तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अब आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि फ़ारेनहाइट पैमाने के अनुसार जल का हिमांक क्या होता है? तो जल का जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो आपको फ़ारेनहाइट पैमाने में बताना है, क्योंकि हमें सेल्सियस में तो पता ही है कि जीरो डिग्री है, और यहाँ पर आप देखिए सेल्सियस भी दिया हुआ है, लेकिन सेल्सियस में नहीं पूछा, पूछा है फ़ारेनहाइट में। तो फ़ारेनहाइट में आपको पता है कि बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट पर वाटर फ्रीज होता है। तो सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी। और अगर बॉयल कितने पर होता है तो दो सौ बारह पर। अगला प्रश्न है कि ताप के सेल्सियस पैमाने पर परम शून्य ताप होता है, तो एब्सोल्यूट जीरो Temperature आपसे पूछा गया है, सेल्सियस में पूछा गया है, याद रखिएगा। वैसे जीरो केल्विन होता है, जीरो डिग्री केल्विन पर को ही एब्सोल्यूट जीरो Temperature कहा जाता है, लेकिन सेल्सियस में कितना होता है? तो सेल्सियस में होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, याद रखिएगा। सही जवाब क्या होगा? सही जवाब होगा ऑप्शन डी। आगे चलते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं कि कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में एक ही होंगे। पाठ्यांक मतलब कि जो उनकी वैल्यू है वो एक ही हो गए, दोनों सेल्सियस और फ़ारेनहाइट ये इक्वल कब होंगे? ये माइनस चालीस डिग्री पर। इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि Fahrenheit Scale पर किसी वस्तु का ताप अगर 212 डिग्री फ़ारेनहाइट है तो सेल्सियस पैमाने पर उस वस्तु का ताप क्या होगा? तो इसके दो तरीके हैं निकालने के। पहला तो आप उसको फॉर्मूला लगा के निकाल सकते हैं। फॉर्मूला क्या था? फ़ारेनहाइट का एफ माइनस बत्तीस अपॉन नाइन सी अपॉन फाइव। तो यहाँ पर फ़ारेनहाइट आप पुट कर दीजिए 212 और सेल्सियस निकाल लीजिए। लेकिन अगर आप कॉमन सेंस लगाएंगे तो और आसानी से निकाल लेंगे। आप देखेंगे जो फ़ारेनहाइट होता है 212 डिग्री पर क्या होता है? पानी उबलता है, बॉयल होता है। और सेल्सियस में पानी उबलता कितने पे है? 100 डिग्री सेल्सियस पर। तो कॉमन सेंस से ये आसानी से निकल जाएगा चुटकियों में, 100 डिग्री सेल्सियस इसका सही जवाब होगा। लेकिन अगर आप में कॉमन कॉमन सेंस तो नहीं कहेंगे, लेकिन अगर आपको नहीं पता तो आप ये फॉर्मूला लगा लेंगे। अगर आप में कॉमन सेंस है तो आप सीधा सोल्व कर लेंगे कि 100 डिग्री सेल्सियस इसका आंसर आएगा, क्योंकि 212 डिग्री फ़ारेनहाइट पर पानी उबलता है और सेल्सियस में 100 डिग्री सेल्सियस पर पानी उबलता है। उसके बाद आगे चलते हैं तो मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो जो ह्यूमन है उनका नॉर्मल Temperature होता है, यहाँ पर आप देखिए सेल्सियस की बात की गई है, सेल्सियस में सैंतीस डिग्री सेल्सियस सही होगा। ऑप्शन बी का सही जवाब है। तो आज का आखिरी प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस ताप पर पारा जम जाता है? पारा कितने पर जम जाता है? तो माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस पर पारा जम जाता है। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा। तो आज की ये जो video है यहीं पर ख़त्म होती है। कैसी लगी video comment सेक्शन में ज़रूर बताना। धन्यवाद।